क्या आपको पता है जज की सेलेरी कितनी होती है सुप्रीम कोट के जज की सेलेरी कितनी होती है हाई कोट के जज की सेलेरी कितनी होती है सिविल कोट के जज की सेलेरी कितनी होती है अगर आप इस बारे में जानना चाहते तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे है इस वीड लो thrust के अपना शुरू करते हैं, कोड़ की जज की सैलेरी बताना इस पहले, आपको थोड़ा समय नायायले के बारे में बता देतों आपने बहुत बस सुना होगा ना जीला नियाले, सत्रे नियाले, हाई कोट, उच्छे नियाले, सुप्रीम कोट, उच्छे तम नियाले, तो बहुत तरीके के नियाले होते हैं, तो मैं आपको बताना चाओंगा, देखो, हमारी देश में जितने जीले हैं, यानि कि हर एक डिश्टिक में एक कोट होता है, और उ हमारे देश में राज है हाई कोड सभी राज में एक होता है और अब बात आती है सुप्रीम कोड की कि क्या होते तो तो सुप्रीम कोड हमारे देशे का उच्षेतम नियायाले होता है और यह नई दिल्ले में इस्थिथ Agora, सबसे पहले कोई भी जो मामला होता है वो जीला नयाले पे जाता है अगर वहां से फिर वो आगे बढ़के हाई कोट में जाता है और फिर वहां से भी अगर उसका फैसला नहीं होता है या फिर उससे भी अगर मामले को आगे बढ़ाना तो फिर वो सुप्रीम कोट में मामला आ से बने या फिर जज कैसे बने इन सभी के उपर एक प्लेलिस्ट बना रखे जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्स देढ़े दूंगा आप उसको देखके बिल्कुल अच्छी तरीके समझ सकते हैं कि किस तरीके से आप लॉयर बन सकते हैं तो बारी आती है कि सेलेरी किती होती है सिविल कोट के जज की सेलेरी किती होती है हाई कोट के जज की सेलेरी किती होती है और सुप्रीम कोट की जज की सेलेरी किती होती है तो देखो दोस्तों अगर हम सिविल कोट के जज की सेलेरी की बात करें यानि कि जो जीला नयायाले होता है उसके जज होते हैं उनकी सेलेरी क सिनियर जजज की बात करें तो इनकी जो सेलरी होती है उनकी जो सेलरी होती है वह सवा दो लाख रुपे पर महिने के हिसाब से होती है और हाई कोट के सीनियर जो जज होते हैं उनकी जो सैलेरी होते हैं वो धाई लाख रूपे के करीब होती है और अगर हम सुप्रीम कोट के जज की बात करें कि सुप्रीम कोट के जो चीफ जस्टिस होते हैं उनकी सैलेरी क्या होती है सुप्रीम कोट की जूनियर जज होते जो बाकी जज होते उनकी सैलेरी क्या होती है उससे पहले आपसे एक बात कहना चाहूंगा कि आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे तो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर प्रेस कर दीजे तो चले अब हम जान लेते हैं कि सुप्रीम कोट के जूनियर जज होते हैं उनकी सैलेरी क्या होती है तो दोस्तो जो सुप्रीम कोट के जूनियर जज होते हैं उनकी सैलेरी क्या होती है तो दोस्तो ये मैंने आपको पूरे डिटेल में बता दिया कि सीविल कोट, हाई कोट, Supreme Court के Judge की salary किती होती है हो सकते है कि Civil Court और High Court के जो Judge की salary मैंने बते है इसमें थोड़ा सा बदला हो सकता है क्योंकि हर एक राज जिके उपर depend कर सकता है तो इसमें थोड़ा सा उपर नीचे हो सकता है और इसके अलावा इन्हें और भी कई तरीके के भत्ते मिलते है तो उसके अलावा भी इनकी salary के बाद इनको थोड़े बहुत भत्ते मिलते है तो दोस्तो मुझे उमीद है कि एक छोटी सी वीडियो थी लेकिन बहुत ज़्यादा इंफोमेटिव वीडियो थे आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद दे तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपनी दोस्तों सब्सक्राइब चैनल पर बहुत सारी वीडियो जैज के उपर वो सारी वीडियो देखे लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा तो आप सभीन इस वीडियो को देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद